Hello and welcome you all. इस video में ham log janne Wale hain कि बहुत ही aasani ke sath IRCTC ka user id aur password kaise create kiya jata hai. Aap kisi bhi application mein train ticket book Karenge, jaise ixigo app, Railyatri app, PhonePe, Paytm, trainman, चाहे कोई भी application हो, उसमें आपको IRCTC ka user id और password डालना पड़ता है, तभी आप reserve train ticket book कर Payenge. Account banane se pahle aapko kuchh ज़रूरी बातें जान लेनी चाहिए, तभी आप account बना Payenge, otherwise account बनाने में आपको बहुत दिक्कत होगा। सबसे पहली बात, आपके पास एक फ्रेश मोबाइल नंबर और एक ईमेल आईडी होना चाहिए जिसको यूज करके इससे पहले आपने कभी IRCTC का account न क्रिएट किया हो। और दूसरी बात, आपको दिन के 9:30 बजे से लेकर के और 11:30 बजे के बीच में IRCTC का account नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि इस समय तत्काल टिकट की बुकिंग होती है और इस समय IRCTC का account बनाना अलाउ नहीं है। अब मैं आपको IRCTC का सबसे आसान तरीके से account create करके दिखा दे रहा हूं। इसके लिए आपको सबसे पहले गूगल प्ले स्टोर को ओपन करना है और ओपन करने के बाद से आपको यहां सर्च बार में IRCTC करके सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद से आपके सामने ये एप्लीकेशन आ जाएगा, आपको इसे इंस्टॉल करना है और इंस्टॉल करने के बाद से जब आप इसे ओपन करेंगे तो ये ऐप आपसे कुछ परमिशन मांगेगा, आप इसे अलाउ कर देंगे। उसके बाद से ये एप्लीकेशन खुल करके कुछ इस तरह से आपको दिखेगा। तो आपको सबसे पहले दाहिने तरफ ऊपर कोने में यहाँ लॉगिन का ऑप्शन है, आपको यहाँ लॉगिन पे क्लिक करना है। अब आप यहाँ देख सकते हैं कि रजिस्टर यूजर का ऑप्शन है, तो नया account क्रिएट करने के लिए आपको यहाँ रजिस्टर यूजर पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद से आपके सामने ये छोटा सा फॉर्म आ जाएगा। इस फॉर्म को आपको भर देना है, काफ़ी आसान है, मैं इसे बता दे रहा हूँ। सबसे ऊपर आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद से आप नीचे देख सकते हैं यहाँ ईमेल का ऑप्शन है, तो आपको यहाँ पे ईमेल डालना है। उसके बाद से यहाँ देख सकते हैं कि यूज़र नेम का ऑप्शन है। इसका मतलब ये है कि जो आप IRCTC के लिए यूज़र आईडी बना रहे हैं उसका आप क्या नाम देना चाहते हैं। तो यहाँ पर आपको एक यूनिक सा नाम डाल देना है। जैसे किसी व्यक्ति का नाम राहुल गोंड है तो यहाँ पे राहुल गोंड लिख देगा और उसके बाद से उसमें एक दो नंबर ऐड कर देगा जिससे वो एक्सेप्ट हो जाए। और एक बात का ध्यान देना है कि बीच में स्पेस नहीं होना चाहिए, आप जो भी नाम या नंबर डालेंगे एक साथ ही रहेगा। जैसे कि आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे यूज़र नेम डाल दे रहा हूँ। यूज़र नेम डालने के बाद से आपको यहाँ पे पासवर्ड डालना है। तो देखिए पासवर्ड डालने के लिए दो ऑप्शन है, तो दोनों में ही सेम पासवर्ड आपको डालना होता है। पासवर्ड का जो लेंथ होना चाहिए वो कम से कम 8 अंकों का होना चाहिए, 8 अंक होने चाहिए, उसमें नंबर्स होने चाहिए, लेटर्स होने चाहिए, उसमें स्मॉल लेटर भी होना चाहिए और कैपिटल लेटर और स्पेशल कैरेक्टर भी होना चाहिए। तो मैं यहाँ पे पासवर्ड डाल रहा हूँ दोस्तों, आपको भी कुछ इसी तरह का पासवर्ड डालना है, यही नहीं डालना है लेकिन इससे कुछ मिलता जुलता यहाँ पे डालना है। उसके बाद से नीचे यहाँ पे नाम डाल देना है। तो नाम कैसे डालना है देख सकते हैं कि 3 ऑप्शन दिया हुआ है, First name, middle name, last name. तो जैसे किसी व्यक्ति का नाम राहुल गोंड है तो फर्स्ट नेम में राहुल डालेगा और लास्ट नेम में गोंड डाल देगा। लेकिन दोस्तों अगर तीन नाम है जैसे राहुल कुमार गोंड, तो फर्स्ट नेम राहुल डालेगा, उसके बाद से मिडिल नेम में कुमार डालेगा और लास्ट नेम में गोंड डालेगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पे अगर आप फर्स्ट नेम भी डाल देते हैं तो भी चलेगा, क्योंकि मिडिल नेम और लास्ट नेम ऑप्शनल है। नाम डालने के बाद से आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालने का ऑप्शन दिखेगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद से अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर देना है। कैसे सेलेक्ट करना है मैं आपको बता दे रहा हूँ। जैसे किसी व्यक्ति का डेट ऑफ बर्थ दस सात उन्नीस सौ अंठानवे है तो सबसे पहले यहाँ पे क्लिक करेगा और क्लिक करने के बाद से जो डेट का सन है यानी उन्नीस सौ अंठानवे सेलेक्ट करेगा। उसके बाद से यहाँ पे महीना यानी सातवें महीना का मतलब कि जुलाई, तो जुलाई सेलेक्ट करेगा और जुलाई में दस तारीख, तो दस तारीख सेलेक्ट करने के बाद से नीचे यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है। उसके बाद से यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। अगर महिला है तो ये जो गोली बना हुआ है एफ वाला, एफ वाला सेलेक्ट करेंगी। अगर पुरुष है तो ये जो एम वाला है एम सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद से नेशनलिटी में ये जो ड्रॉप डाउन लिस्ट है यहाँ पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद से इंडियन सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद से नीचे आपको यहाँ पर सेफ्टी क्वेश्चन का ऑप्शन मिलेगा। तो ये इसलिए होता है कि अगर आप फ्यूचर में अपना पासवर्ड वगैरह भूल जाते हैं तो रिकवर करने में सहूलियत होता है। तो सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना है और इनमें से कोई एक प्रश्न आपको चूज करना है और चूज करने के बाद से आपको इसका उत्तर लिख देना है। जैसे ये प्रश्न है कि आप सबसे पहले किस विद्यालय में पढ़े थे, तो आप इसको सिलेक्ट करना है और यहाँ पे उत्तर लिख देना है। जो जिस विद्यालय में आपने पहली बार पढ़े थे उसका नाम यहाँ पे टाइप कर देना है। तो दोस्तों मैं यहाँ पे नाम टाइप कर दे रहा हूँ। उसके बाद से आपको यहाँ ये ड्रॉप डाउन लिस्ट पे क्लिक करना है और आप कौन सा काम करते हैं उसको सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ स्टूडेंट सेलेक्ट कर दे रहा हूँ। उसके बाद से मैरिटल स्टेटस का ऑप्शन है, तो इसमें से जो भी हो आप सेलेक्ट कर लीजिए। मैं अनमेरिड सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। तो अभी आप जैसा कि देख सकते हैं कि इस तरह से आपको भी इस फॉर्म को फिल कर लेना है और फिल करने के बाद से आपको नीचे यहाँ देख रहे हैं नेक्स्ट का ऑप्शन है, तो नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद से आपको यहाँ पे एड्रेस भरने का एक और फॉर्म आ जाएगा। काफ़ी सिंपल है, ये भी बहुत आसानी के साथ आप भर लेंगे। तो चलिए मैं आपको भर के दिखा दे रहा हूँ। सबसे ऊपर देख सकते हैं लिखा हुआ है रेसिडेंस एड्रेस, तो यहाँ पर आपको अपने गांव मोहल्ले का नाम टाइप कर देना है। जैसे अगर आप गांव में रहते हैं तो गांव का और बड़े पोस्ट ऑफिस का नाम लिख दीजिए, शहर में रहते हैं तो मोहल्ले का और अपने शहर का नाम लिख दीजिए, या जो भी आपका एड्रेस हो वो एड्रेस आप यहाँ पे लिख सकते हैं। जैसे मैं अपने गांव का नाम टाइप कर दे रहा हूं और उसके बाद से जो मेरा बड़ा पोस्ट ऑफिस है भाटपारानी उसको टाइप कर दे रहा हूं। उसके बाद से आपको नीचे यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा सेलेक्ट कंट्री का, तो आपको यहाँ सेलेक्ट कंट्री पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको इंडिया सेलेक्ट कर लेना है। एक बात और, ऊपर यहाँ पे आपको एक छोटा सा बॉक्स दिख रहा है, तो इस बॉक्स को आपको क्या करना है कि चेक कर देना है, क्योंकि अगर आप इसको चेक नहीं करेंगे तो एक फॉर्म और आपको फिल करना पड़ेगा। तो बेहतर यही होगा कि आप इसको चेक कर दीजिए। इसका मतलब है कि आपका घर और ऑफिस का एड्रेस दोनों समान है। उसके बाद से यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पर पिन कोड लिखा हुआ है, तो आपको अपने एरिया का यहाँ पर पिन कोड डाल देना है। अगर आपको अपने एरिया का पिन कोड पता नहीं है तो आप इसको गूगल में सर्च करके पता कर सकते हैं। मैं अपने एरिया का पिन कोड यहाँ पे डाल दे रहा हूँ। पिन कोड डालने के बाद से अपने आप ये वैलिडेट हो जाता है। उसके बाद से यहाँ पर आपको सिटी पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद से अपना सिटी सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद से अब आपका स्टेट, जब आप सिटी सेलेक्ट करेंगे तो आपका जो स्टेट है वो ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद से आपको यहाँ पर पोस्ट ऑफिस का ऑप्शन दिखेगा, आपको यहाँ पे क्लिक करना है और आपका जो भी पोस्ट ऑफिस हो इस लिस्ट में से आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद से आपको यहाँ पे देख सकते हैं मोबाइल नंबर का ऑप्शन है, तो आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर टाइप कर देना है। और अंत में नीचे आपको यहाँ पे एक कैप्चा दिख रहा है, इस कैप्चे को आपको यहाँ पे फिल कर देना है। दोस्तों कैप्चा भरते समय आपको ध्यान देना है कि स्मॉल लेटर कैपिटल लेटर यानी जो जैसा लिखा है वैसे ही आपको टाइप करना है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि जिस तरह से मैंने ये पूरा फार्म भरा हुआ है, आपको भी ऐसे ही भर लेना है। और भरने के बाद से नीचे यहाँ पे देख सकते हैं रजिस्टर का ऑप्शन है, आपको रजिस्टर पे क्लिक करना है। उसके बाद से आपके सामने ये एड आएगा, आपको इस एड को कंप्लीट होने दीजिएगा। उसके बाद से आपको यहाँ से काट देना है। और काटने के बाद से दोस्तों देख सकते हैं कि जो आपका IRCTC का यूज़र आईडी है वो बन गया है, यानी आपका रजिस्ट्रेशन हो चुका है। लेकिन दोस्तों आपको इस यूज़र आईडी को यूज करने के लिए आपको सबसे पहले अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी को वेरीफाई करना होगा, तभी आप इसको यूज कर पाएंगे। तो इसके लिए आपको यहाँ सिंपली ओके पे क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर आपने अभी-अभी जो यूज़र आईडी बनाया हुआ है और जो पासवर्ड बनाया हुआ है उस यूज़र आईडी को सबसे ऊपर डालना है, नीचे पासवर्ड डालना है। उसके बाद से आपको कैप्चा फिल करके लॉगिन पे क्लिक करना है। तो ये सब कुछ मैं अभी आपको करके दिखा दे रहा हूँ। तो सबसे पहले हम यहाँ पे यूज़र आईडी डाल लेते हैं और उसके बाद से नीचे यहाँ पे पासवर्ड डाल लेते हैं। अब पासवर्ड डाल लेने के बाद से दोस्तों यहाँ पे नीचे देख सकते हैं कि कैप्चा का ऑप्शन है, तो इस कैप्चे को यहाँ पे बिल्कुल सही सही डालना है। तो हम लोग कैप्चा भी यहाँ पे भर लेते हैं। कैप्चा बिल्कुल सही सही डालना होता है और कैप्चा डालने के बाद से यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों क्लिक करने के बाद से आप यहाँ पे लॉगिन हो जाएंगे। अब आपको यहाँ पर आ, मोबाइल नंबर और ईमेल वेरीफाई करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो सबसे ऊपर देख सकते हैं कि आपका मोबाइल नंबर लिखा हुआ है, उसके बाद से आपका ईमेल लिखा हुआ है। तो यहाँ पे आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। उसके बाद से आपको कुछ सेकेंड वेट करना है और उसके बाद से आप यहाँ ओके पे क्लिक कर देंगे। जब आप ओके पे क्लिक कर देंगे तो आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी चला जाएगा। उस ओटीपी को यहाँ ऊपर देख रहे हैं, ऊपर आपको यहाँ पे डाल देना है। वैसे ही नीचे आपका यहाँ पे ईमेल दिख जाएगा। तो अब आपको ईमेल के नीचे यहाँ पे सेंड ओटीपी का ऑप्शन है, आपको यहाँ पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद से आपको यहाँ ओके पे क्लिक कर देना है। अब आपके ईमेल पर भी ओटीपी चला जाएगा, तो आपको अपना ईमेल ओपन करना है और ओपन करने के बाद से आपको ओटीपी लेना है और उस ओटीपी को यहाँ पे टाइप कर देनी है। यहाँ पर जो मैंने मोबाइल नंबर वाला ओटीपी डाला था, देखिए वहाँ से वो ख़त्म हो गया है, तो मैं दोबारा वही ओटीपी यहाँ पे डाल देना हूँ। तो आपको दूसरे ओटीपी की जरूरत नहीं है, वही ओटीपी आपको यहाँ पे टाइप कर देनी है। तो मैं यहाँ पे टाइप कर दे रहा हूँ। अब दोनों ओटीपी टाइप करने के बाद से नीचे आपको यहाँ पे वेरीफाई यूजर पे क्लिक कर देना है।
उसके बाद से आपको इस तरह का मैसेज आ जाएगा कि कांग्रेचुलेसन ओटीपी वेरिफिकेशन सक्सेसफुल। तो अब आपको यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है दोस्तों, और आपका जो IRCTC का account है क्रिएट हो गया है, वेरीफाई हो गया है। अब आप टिकट बुक कर सकते हैं, जिसके लिए सिंपली आप दोबारा लॉगिन हो जाएंगे और अपना एम पिन क्रिएट कर लेंगे या बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन ऑन कर लेंगे। तो दोस्तों ये भी करके दिखा दे रहा हूँ। ऊपर देख सकते हैं कि यूजर आईडी पहले से ही यहाँ पे आ गया है। उसके बाद से आपको सिंपली यहाँ पे पासवर्ड डालना है और उसके बाद से आपको कैप्चा यहाँ पे सही सही डालना है, फिर से लॉगिन पे क्लिक कर देना है। अब आप कुछ सेकंड वेट करेंगे तो यहाँ पर आपको एम पिन बनाने का ऑप्शन आ जाएगा। तो चार अंकों का आपको एम पिन डाल देना है, यानी दोनों में ही ऊपर भी चार अंक डालने हैं और सेम वही नंबर नीचे वाले में भी डाल देना है। दोस्तों एम पिन इसलिए बनाया जाता है ताकि आपको जब लॉगिन करना हो तो सिर्फ चार नंबर डालकर ही लॉगिन हो जाए। उसके बाद से यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन है बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन। तो जब आप इसको ऑन करेंगे तो ऑन करने के बाद से आप फिंगर लगा करके भी आप इस ऐप में लॉगिन हो जाएंगे। तो आप ये जो बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन देख रहे हैं आपको इसे ऑन कर लेना है। जैसे ही आप ऑन करेंगे तो आपका जो एम पिन है वो भी बन जाएगा और आपका बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन भी ऑन हो जाएगा। अब आपको यहाँ ओके पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओके पे क्लिक करेंगे दोस्तों आप इसमें लॉगिन हो जाएंगे। अब आप यहाँ पे टिकट बुक करने के लिए रेडी हैं। सिंपली आपको ट्रेन पे क्लिक करना है और उसके बाद से आपका ट्रेन टिकट बुकिंग का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। इस ऐप में आप कैसे ट्रेन टिकट बुक करेंगे इस पर भी मैंने वीडियो बना रखा है, लिंक डिस्क्रिप्शन में आप वहां पे जा करके देख सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि जानकारी आपको जरूर अच्छा लगा होगा। आप वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। Thank you for watching.